नमस्कार, वेरी गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं Zee Rajasthan, मैं हूं आपके साथ चंद्रश्री राजपूत। बुलेटिन की शुरुआत कर रहे हैं बड़ी अहम खबर के साथ। आज से संसद सत्र की शुरुआत होने जा रही है और ये संसद सत्र बिल्कुल अलग है क्योंकि ये 18वीं लोकसभा का पहला संसद सत्र होगा। लोकसभा चुनाव के बाद ये पहला सत्र होगा और सदन में पहले दो दिन सांसदों को शपथ दिलाई जाएगी। इसके बाद लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव होगा। 4 जून को लोकसभा चुनाव हुआ था और चुने हुए सभी 543 सांसद नई संसद में शपथ लेंगे। लोकसभा में आज 280 सांसद शपथ लेंगे। 25 जून को दो सांसद शपथ लेंगे। प्रोटेम स्पीकर भर भर्तृहरि महताब सांसदों को शपथ दिलाएंगे। 26 जून को लोकसभा स्पीकर का चुनाव होगा। 27 जून को संयुक्त सत्र को राष्ट्रपति संबोधित करेंगी। pm modi 2 जुलाई को लोकसभा में बोलेंगे, 3 जुलाई को राज्यसभा में बोलेंगे pm modi. तो 18वीं लोकसभा के पहले सत्र की बात करें तो 24-25 जून को नए सांसदों का शपथ ग्रहण होगा। इसके बाद 26 जून को लोकसभा स्पीकर का चुनाव होगा। इसके अगले दिन राज्यसभा का दो सौ चौसठवां सत्र शुरू होगा और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का अभिभाषण होगा। 28 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने मंत्रिपरिषद के सदस्यों का परिचय देंगे।
लोकसभा चुनावों की चुनावी रैलियों और नतीजों के बाद हुए हमलों के बाद अब सदन में सत्ता पक्ष और विपक्ष का सामना होने वाला है। आज से 18वीं संसद का सत्र शुरू होने वाला है। लोकसभा में आज 280 सांसद शपथ लेंगे। बतौर सांसद पहले pm modi का शपथ ग्रहण होगा। 25 जून यानी कल दो सांसद शपथ लेंगे। सभी सांसदों को प्रोटेम स्पीकर भर्तृहरि महताब शपथ दिलाएंगे। असम के सांसदों के साथ प्रक्रिया की शुरुआत होगी और आखिर में बंगाल के सांसद शपथ लेंगे। 26 जून को स्पीकर का चुनाव होगा और 27 को राष्ट्रपति दोनों सदनों को संबोधित करेंगी। आखिर में 2 जुलाई को pm modi लोकसभा में और 3 जुलाई को राज्यसभा में भाषण देंगे। सत्र के आखिरी दो दिन राष्ट्रपति के अभिभाषण पर सरकार धन्यवाद प्रस्ताव लाएगी और दोनों सदनों में चर्चा होगी। नई संसद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और rahul gandhi का आमना सामना होने वाला है। 2024 के चुनाव परिणाम के बाद संसद का सीन कुछ बदला बदला सा होगा। सत्ता पक्ष पहले के मुकाबले थोड़ा सा कमजोर और विपक्ष थोड़ा सा ताकतवर दिखेगा।